दोस्तो वीडियो का थमनिल देखके तो आप समझी गई होंगे कि ये वीडियो है इस अल अबाउट 5000 की रेंज के फोन मतलए जो 5000 से नीचे नीचे Android स्मार्टफोन आते हैं उसके बारे में ये वीडियो है लेकिन इसके अलावा दो बाते जो मेरे दिमाग में बहुत मतलए घूम रही है वो मेरा बहुत जरूरी है शेर करना इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले पहली बात तो 5000 की रेंज में जो भी कोई स्मार्टफोन लेना चाता है उसके पिछे दो रीजन होंगे या तो वो किसी को गिफ्ट करना चाता है या फिर वो 5000 रुपर उसके लिए बहुत माइने रखते हैं तो बहुत जरूरी हो जाता है ऐसे में बहुत रिसर्च करना और उसके बाद कुछ चाट के फोन जो है वो आपको दिखाना तो यह मेरी काफी जिम्मेदारी बन गई है मैंने काफी रिसर्च किया है इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले कि 5000 की रेंज के अंदर मतले चाहे वो 3000 हो 2000 हो या 4000 की रेंज हो 5000 से नीचे नीचे हो तो बेस्ट फोन आपको दिखाए जाता कि आपके पैसे की पूरी वैल्यू आपको मिले दूसरी बात में अगर करूँगा तो कुछ ब्रैंड ऐसे है जो बोलते है कि भारत का फोन, इंडिया का फोन, रेड्मी, इंडिया का फोन और ये और वो और मुझे बड़ा दुख होता है ऐसा कहते हुए कि 5000 की रेंज में उनको कोई फोन ही नहीं है मतलब एक फोन का आता था 4999 रुपे का लेकिन उसका भी रेट रोड ने बढ़ा के 5000 रुपे कर दिया है एक तरफ तो भी बोलते है कि ये इंडिया का फोन है और दूसरी बात जो है कि इंडिया के अंदर 70% से भी उपर जो लोग है जो महंगी मतलब की स्मार्टफोन जो है नहीं अफोर्ड कर सकते ऐसे में उनका ये ड्यूटी बनती है उनकी रिस्पांसिबिलिटी बनती है जो है इंडिया के अंदर नहीं लेके आए है और इंडिया का नमबर वन स्मार्टफोन वो बन गए है खेर मैं आपको ज़्यादा वक्त नहीं लोगा दोस्तों और स्टार्ट करता हूँ मैं इस वीडियो को सबसे पहले जो मैं फोन की बात करूँगा वो है 1,999 रुपे के अंदर 4G वोल्टी फोन है ड्यूल सिम इसके अंदर आपको मिलेंगे दोनों के दोनों 4G को सपोर्ट करते है और यह शायद वर्ल्ट का चीपेस्ट एंड्रोइड फोन अगर मैं कहूँगा या फिर 4G वोल्टी फोन कहूँगा बात कर दोनों सिम आपको 4G की मिलने वाली है 5MP का इसके अंदर आपको में कैमरा मिलेगा मतले रियर कैमरा मिलेगा विद फ्लैश 1.3MP का आपको फ्रेंड कैमरा मिलने वाला है 2000MH इसके अंदर आपको बैटरी मिलेगी अब जीओ की सिम भी से अंदर आप चला सकते है फोन आपको मिल रहा है तो प्राइस काफी अमेजिंग है लेकिन जहां पर प्राइस बहुत जादा कम होते हैं आपको आपको ये भी समझ जाना चाहिए कि आपको लिमिटेशन भी उसके अंदर मिलने वाली है तो इससे बहुत कुस तो आप एक्सपेक्ट मत कीजिएगा एक छोटी स्क्रीन वाला है फोर है चार इंचिस का अगर बहुत ही बेसिक आपका इस्तमाल है अगर आपको फोन करना है सुनना है बहुत ही बेसिक आपको गेम खेलनी है normal बहुत ही basic आपको pictures आपको click करनी है तो बहुत ही basic काम के लिए ही आप इस phone को use कर सकते हैं इससे जाधा expectation मत रखेगा मेरा सिरफ कहने का purpose यह था अगर आपको बहुत normal काम है और 2000 का आपका budget है तो यह world cheapest Android phone है 4G का आप इसके लिए जा सकते हैं दोस्तों दूसरे अगर मैं 4G phone की बात कर रहे हैं Android की तो 4000 रुपे का यह phone आथा है live का यह है live C451 यानि की live C451 इसके अंदर आपको 2800 mAh की battery मिलती है 1 GB किसके अंदर आपको RAM मिलती है 8 GB किसके अंदर आपको storage मिलती है जिसको आप 128 GB तक बढ़ा सकते है 4.5 इंचिस की यानि की 4.5 इंचिस की आपको FWVGA screen इसके अंदर आपको मिलने वाली है 5 Megapixel का आपको rear camera मिलेगा 2 Megapixel के इसके अंदर आपको front camera मिलने वाला है Qualcomm Snapdragon का 200 series का यानि की 212 का आपको MSM 8909 का आपको processor इसके अंदर आपको मिलेगा Life की service ठीक ठाक है आप इस phone के लिए भी जा सकते हैं आप अगर यह सोचते हैं कि phone मैंने लेना है 4000 की मेरे range है और एक डिट साल मेरा phone अराम से चल जाए तो आप इस phone के लिए जा सकते हैं दोस्तों तीसरे अगर मैं phone की बात करूँ तो समझ लिए यह मेरा favorite phone है और लगबग मुझे जैसा लगता है कि सबसे best phone है अंडर 5000 की range के अंदर 4999 रुपे का यह phone है Amazon की site पे मिल जाएगा 10OD इस model का नाम है अगर मैं इसके specification की बात करूँ तो इसके अंदर आपको Qualcomm Snapdragon का 425 का processor मिलता है जो की 1.4 GHz की frequency पे काम करता है साथ है आपको मिलेगा Adreno 308 का GPU यानि कि आप इसके अंदर game भी ठीक्टा खेल सकते है यह quad core processor है दोस्तों और 5.2 इंचेस की आपको HD IPS display मिलने वाली यानि की 1280 x 720 काफी अच्छा इसका display आपको मिल जाएगा Android का 7.1.2 यानि की Noget इसके अंदर आपको मिलने वाला है 2 GB की आपको इसके अंदर RAM मिलेगी और 16 GB की इसके अंदर आपको storage मिलेगी जो storage है उसको आप 128 GB तक बढ़ा सकते हैं तो enough space आपको काफी अच्छा space इसके अंदर मिल जाएगा pure Android experience इसके अंदर आपको मिलेगा dual SIM support मिल रहा है 4G का 13 MP का rear camera मिलने वाला है और 5 MP का front camera मिलने वाला है देखा जाए तो 5000 की range में मेरा ये मानना है कि ये लगबख सबसे best phone है अगर आपका budget exactly 5000 का है या 4999 रुपर एक रुपा कम है तो definitely आप इस phone के लिए जरूर जाएगा Amazon की website पर ये phone available है और ये मेरी surety है कि ये phone आपको value for money जरूर देगा दोस्तों इससे अगले phone के अगर बात करों तो वो phone है Nokia का phone और ये phone भी आपको 5000 का ही मतलई लबख 5000 की range के अंदर आपको भी मिल जाएगा और जो लोग phone वगरा में interest रखते हैं वो जानते है Nokia कितना अच्छा brand है मतलई आप इस पर बिल्कुल trust कर सकते हैं जैसा कि मैंने वीडियो शुरुआत करते हैं टाइम भी बोला कि मेरा पूरा focus है कि आपको value for money मिले और जो भी brand में आपको बता रहा हैं इसके नदर आपको definitely मतलई जब आप उस phone को ले रहे हो तो आपको ये feel ना है कि मेरे को किसे ने गलत गाइड करा है इसलिए Nokia की इस phone के लिए पर जा सकते हैं configuration के अगर मैं बात करूँ तो आपको 4.5 inches की आपको इसके तरह screen मिलने वाली है आपको 418 x 854 के pixels में काम करती है 5 megapixel के इस तरह को rear camera मिलेगा 2 megapixel का आपको front camera मिलेगा जो कि ठीक टाक picture ले लेती है 2150 mAh किसे नदर आपको battery मिलेगी इसके नदर आपको media tech का 6737 का quad core processor मिलता है जो कि 1.1 GHz की frequency पे चलता है साथ या आपको Mali T720 का आपको GPU मिलेगा नो मिले नॉर्मल गेम आप इसके नदर खेल सकते हैं अच्छी बात यह है इसके नदर आपको Android का Oreo 8.1 मिलता है 1 GB किसे नदर आपको RAM मिलेगी और 8 GB किसे नदर आपको storage मिलेगी जिसको आप 118 GB तक बढ़ा सकते है एक कोन के अगर मैं बात करूँ तो यह hybrid SIM स्लोट है या अगर आपने दो SIM लगा ली तो आप अलग से इसके नदर आप memory card नहीं लगा पाएंगे 131 gram को इसका weight है तो जादा weight भी नहीं है एक ठीक ठाक सा phone है Nokia का brand है काफ़े trust आप इस पर कर सकते है तो अगर आपको budget 5000 का है तो आप इस phone के लिए भी जा सकते है दोस्तो अगले अगर मैं फोन की बात करूँ तो वह है Panasonic का P99 इस phone के अंदर आपको 2 GB की RAM मिलती है और 16 GB की संदर आपको storage मिलती है जिसको आप 128 GB तक बढ़ा सकते है 5 इंचिस की आपको HD screen मिलेगी यानि 1280 x 720 pixel की आपको screen मिलने वाली है 8 MP का आपको rear camera मिलेगा और 5 MP का front camera मिलेगा दोनों ही camera इसके अंदर आपको 2.2 का aperture मिलने वाला है 2000 mAh की संदर आपको battery मिलेगी और MediaTek का 6737 1.25 GHz की frequency पे चलने वाला quad core processor मिलेगा इसके box के अंदर आपको screen guard अलग से मिल जाएगा तो extra safety इसके अंदर आपको थोड़ी से मिल जाती है earphone इसके अंदर साथ में मिल जाएगा तो आप FM का भी enjoy कर सकते है dual sim 4G volti support है hybrid sim slot है तो आप 2 sim लगाने के बाद अलग से मतलगी memory card नहीं लगा पाएगे बाकि Bluetooth, Wi-Fi वगएरा सवरशी इसके अंदर मिल नहीं वाली है Android का 7 यानि की Nogget इसके अंदर आपको मिल जाएगा अच्छा look है phone का एक अच्छा brand है एक firm grip है अगर आप देखेंगे तो phone की काफी अच्छी grip है और अगर price की में बात करूं तो 4750 रुपे का ये phone है लगबग 1500 gram का ये phone है दोस्तो अगर आपका budget लगबग 4.5-5 के बीच में है तो आप इस phone के लिए भी जा सकते है दोस्तो अगले या आखरी phone की बात करूं वैसे phone तो काफी सारे से दोस्तों लेकिन मैंने थोड़ा सा shortlist कर दिया है अपनी list को अगले अगर मैं phone की बात करूं तो है Micromaxx Canvas 5 ये अखेला ऐसा phone है जो 5000 की range के अंदर आपको 3 GB की RAM देता है प्राइस इसका 4999 रुपे 3 GB की सिंदर आपको RAM मिलेगी 16 GB की सिंदर आपको Storage मिलेगी 5 इंचिस की आपको HD स्क्रीन मिलने वाली है 8 MP का rear camera मिलेगा और 5 MP का इसका आपको front camera मिलने वाला है 2000 mAh की सिंदर आपको battery मिलेगी MediaTekka 6735 यानि Quad Core Processor वो भी 1 GHz frequency वाला आपको मिल जागा इसके अंदर माली का 400 का GPU होता है Normal Game आप इसके अंदर खेल सकते है ये wooden finish के अंदर मिलता है काफी अच्छी इसकी look है जो light special edition के बात कर रहा हूँ Android का lollipop version इसके अंदर आपको मिलेगा 5.1 Memory card आप अलग से लगा सकते हैं यानिकी 2 SIM लगाने के बाद भी अलग से आप memory इसके अंदर बढ़ा सकते हैं देखिए Micromax एक Indian brand है ठीक ठाक phone ये निकालते है अभी तक respecting ओने थोड़ी थोड़ी बनाई हुई है सर्विस एंटर भी है तो सर्विस भी इसकी आपको मिल जाती है तो अगर आपका budget 5000 की तक की range का है तो आप इस phone के लिए भी जा सकते है दोस्तों ये थे वो phone जो मैंने अपने पसंद से मतलए कि ढूंड के मैंने करे मैंने अपने तरह से पूरी कुश करे कि मैं आपको कोई गलत phone का opinion ना दूँ या किसी तरगी से कोई गलत phone आपको suggest ना करूँ हलाकि जो phone 2000 की range में है उसके आप समझे है कि बहुत limitation है उमीद करता हूँ आप भी इसको समझेंगे ये थे वो phone जो 5000 की range में मैंने आपको बताए उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो like जरूर कीजेगा चैनल को subscribe आप कर सकते हैं मिलता हूँ आपसे जल्दी ही next वीडियो के अंदर